हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी हेयर ऑयल को लेकर कि घर पर कैसे हम हेयर ऑयल बनाएं बालों के लिए, जो बालों की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको झड़ने से कैसे रोकें, थिकनेस कैसे बनाएं उसके अंदर और शाइन कैसे लेके आएँ। तो मैं घर पर ही हेयर ऑयल बना रही हूँ और ये onion hair oil है, जो कि आपको पता है कि ऑनियन बालों के लिए कितना मतलब कि यूज़फुल है, उसमें कितने सारे प्रोटीन्स होते हैं जो बालों को बहुत ही अच्छे से मजबूती बनाए रखते हैं। इसके अंदर मैंने एक ऑनियन लिया और उसको ग्राइंड कर लिया कद्दूकस पे, उसको घिस लिया मैंने। इसके बाद आप देख सकते हैं मैंने उसको प्लेट के अंदर ले लिया है। इसके बाद आप इसको क्या करिएगा, एक पैन ले लीजिएगा, ठीक है। पैन को थोड़ा सा गर्म कर लीजिए आप। इसके बाद इसके अंदर जो मैंने जो ऑनियन घिसी है, ग्राइंड किया है मैंने इसको कद्दूकस, इसको आप इस पैन में डाल दीजिए। इसके बाद इसको थोड़ा सा चलाइएगा और इसके बाद आप जो कोकोनट ऑयल है वो इसके अंदर डालिएगा। जितना आपको लगाना है आप उतने डालिए। मैंने वन वीक के लिए बनाया है, क्योंकि आप इसको हफ्ते में दो बार भी यूज़ करेंगे तो आपकी जो भी बालों की प्रॉब्लम्स है वो सारी दूर हो जाएंगी। जो बाल आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा नहाते वक्त भी टूटते हैं, कंघी करते वक्त भी टूटते हैं, तो आप इसको लगाइएगा। आप हफ्ते में इसको दो बार यूज़ करेंगे तो ज़रूर फ़ायदा होगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे प्रोटीन्स हैं। और आप जो कोकोनट ऑयल यूज़ करेंगे, कोई से भी ब्रांड का कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं आप इसके अंदर। तो इसको आप धीमी आंच में इसको पकाइएगा, धीमी आंच पर पकने दीजिए इसको और इसको चलाते रहिए, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा। तो इसको जब चलाते रहेंगे आप तो ये खुद ही ब्राउन हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसके अंदर से ऑयल निकल चुका है, जो ऑनियन के अंदर जो पानी था वो सूख चुका है और मतलब कि ऑयल के साथ ही अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसका ऑयल तैयार हो गया है, तो आप देख सकते हैं इसको। तो अब ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब इसको मैं एक बाउल के अंदर निकाल लूँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको एक बाउल के अंदर ले लिया है। इसके बाद आप क्या करिएगा, कोई कॉटन के कपड़े से आप इसको छान लीजिए। अगर आपके पास कोई खाली बॉटल है तो आप उसके अंदर निकाल लीजिए या किसी डब्बे में निकाल लीजिए। आपको तो पता ही है हेयर फॉल या बालों का झड़ना एक बड़ी प्रॉब्लम्स है। इस समस्या से आ, मतलब ज़्यादातर मेल फीमेल दोनों ही परेशान होते हैं। कुछ लोग तो रोज़ अपने झड़ते हुए बालों को गिन गिन कर थक जाते हैं।
ये बात सही है कि इन सारी प्रॉब्लम्स का जो चीफ रिस्पॉन्सिबल है वो पॉल्यूशन है। हम सभी रोज़ पॉल्यूशन का सामना करते हैं, फिर चाहे हम बालों को बचाने के लिए हेयर मास्क लगाएँ या फिर टोपी पहन ले, बालों को नुकसान तो होता ही है और हर दिन इनकी चमक कम होती चली जाती है। हेयर फॉल की जो प्रॉब्लम्स है वो अकेले नहीं आती है, जैसे कि इसके साथ सर मतलब कि जो सिर की त्वचा है या स्कैल्प से जुड़ी कई प्रॉब्लम्स जैसे डैंड्रफ, गंजापन, बालों का पतला और सफ़ेद होना जैसी एटसेट्रा प्रॉब्लम्स होती ही है। जैसे अगर हमारे बाल ही सही नहीं रहेंगे तो उस चीज़ की टेंशन जो होती है वो हमारे फेस पर भी पड़ती है। तो इसीलिए मैंने एक हेयर ऑयल बनाया है, onion hair oil. इससे ग्रोथ बढ़ेगी और जो बाल टूटते हैं वो टूटने बंद हो जाएंगे, ठीक है। तो वो मैं बता देती हूँ मैंने हेयर ऑयल कैसे बनाया, आप इस वीडियो में देख सकते हैं, वीडियो एंड तक देखिएगा। तो मैंने जो ऑयल बनाया था इसके अंदर मैंने एक इसेंशियल ऑयल डाल दिया था, थोड़ा मतलब कि जो महक है वो अच्छी आए, स्मेल ना करे। तो ये इसेंशियल ऑयल डालने के बाद इसकी स्मेल चली गई थी और ऑयल मतलब सर पे लगाने लायक था और काफ़ी अच्छा था, इसका जो स्मेल भी था, खुशबू भी आ रही थी इसके अंदर। एक होता है कि हाँ थोड़ी स्मेल आएगी ऑनियन लगाएंगे तो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। ये कोकोनट ऑयल मिलाकर बनाया है, इसे स्मेल नहीं आ रही थी बिल्कुल भी। आप इसमें कोई सा भी एसेंशियल ऑयल डाल सकते हैं। बालों के हेल्दी बनाने में जो प्याज है उसका बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है। यही कारण है कि कई हेयर केयर प्रोडक्ट्स और हेयर ऑयल्स भी कलौंजी या प्याज के यूज़ का ज़िक्र मिलता है। इसके अलावा भारत में भी सैकड़ों साल से इसका यूज़ होता आ रहा है। बालों को हेल्दी बनाए रखने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हेयर ऑनियन के जो फ़ायदे हैं वो जैसे कि नए बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है, बालों को टूटने से भी बचाता है, बालों को पोषण देता है। ये रक्त संचार यानी कि जो ब्लड सर्कुलेशन है उसमें उसके लिए भी हेल्प करता है। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी बचाता है, बालों की लंबाई भी बढ़ाता है, बालों को चमकदार भी बनाए रखता है और हाँ ये कंडीशनर का भी काम करता है। तो हेयर ऑयल के काफ़ी सारे जो onion hair oil है इसके काफ़ी सारे बेनिफिट है। तो आप इसको अच्छे से बालों में लगाइएगा और आप इसको एक दिन के लिए तो छोड़ दीजिएगा, बाद में वॉश करिएगा।